Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में जानने वाले हैं आपको wazirx में किस तरह से अकाउंट खोलना है, वो भी आपके फ़ोन में बिल्कुल ही फ्री। तो wazirx में अकाउंट खोलने के लिए आप जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक पे जैसे ही क्लिक करते हैं आपको एक नए पेज पे ले जाया जाएगा। पेज आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपको नए पेज पे रिलोड किया जाएगा और यहाँ पे आपको क्या होता है, ह्यूमन कैप्चा वेरिफिकेशन करना होता है। तो वेरीफाई वेरी जैसे ही आप कैप्चा वेरिफिकेशन करते हैं तो आपको ये नए पेज पे ले जाएगा कुछ इस तरह से। यहाँ पे आपको जो भी सिलेक्ट करना होता है, जिस तरह का आपको पिक करने का बताया जाता है उस तरह का पिक करना है और लास्ट में आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप वेरीफाई हो जाएंगे और फिर से आपको एक नए पेज पे ले जाएगा यहाँ पे। तो नए पेज में आपको क्या करना है, आपको साइन अप नाउ पे क्लिक कर देना। आपको दिख रहा होगा साइन अप नाउ पे जैसे ही क्लिक आप करते हैं आपको प्ले स्टोर पे ले जाया जाएगा। ठीक है, प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है सिंपली wazirx को। और इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद भी प्रोसेस आपको बताने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे ये इंस्टॉल हो रहा है। तो जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है फिलहाल तो वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो फिलहाल यहाँ पे हमारा wazirx इंस्टॉल हो चुका है, इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। तो आपको क्या करना है, आपको अपने प्रोफाइल सेक्शन पे जाना है। यहाँ पे प्रोफाइल सेक्शन पे जाना है आपको। फ़िलहाल ये आपका इंटरफेस है wazirx का। तो जैसे ही आप प्रोफाइल पे जाएंगे वहाँ पे आपको साइन अप का ऑप्शन आएगा। साइन अप का ऑप्शन में आपको यहाँ पे ईमेल, पासवर्ड डालना है और कंफर्म पासवर्ड, सेम पासवर्ड जो आप पहले यहाँ पे डालेंगे वही आपको फिर से कंफर्म पासवर्ड पे डालना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे रेफरल कोड दिख रहा होगा, तो आपको रेफरल कोड भी एंटर कर देना। जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा referral code, referral code enter करते हैं तो आपको भी कुछ अच्छा साइन अप बोनस देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और यहाँ पे आपको लास्ट में एग्री पे क्लिक कर देना है। I agree to wazirx terms and policy या सर्विस जो भी है यहाँ पे आपको ओके कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे कैप्चा वेरिफिकेशन करने के बाद आपका अकाउंट जो है वेरिफिकेशन प्रोसेस में आ जाएगा। और यहाँ पे आपको बताया जा रहा है इन आपके मेल, आपका मेल जो भी है जीमेल आईडी या फिर जीमेल, उस पर आपको एक मेल गया होगा। तो वहाँ पे जाके आपको ईमेल पे वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, ईमेल वेरिफिकेशन जिसको बोलते हैं। वहाँ पे जाके आपको चेक करना होगा। जैसे आपको देख रहे हैं स्क्रीन पे wazirx का जो है यहाँ पे मेल आया हुआ है वेरीफाई करने के लिए। तो यहाँ पे जाके जैसे ही ओपन करते हैं ईमेल को, तो यहाँ आपको आपको वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करना है। तो आपको फिर से एक ब्राउज़र से इसको ओपन करना है वेरीफाई ईमेल करने के लिए। तो यहाँ पे एक ब्राउज़र खुल जाएगा और यहाँ पे आपको शो हो जाएगा योर अकाउंट इज़ वेरीफाई कुछ इस टाइप से। तो आप देख सकते हैं सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। और इसको फिर से आप क्लोज कर दें और wazirx में वापस चले जाएँ।
तो आते हैं यहाँ पे wazirx में, तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा ऑथेंटिकेशन ऐप या फिर ये ईमेल वेरीफाई हो चुका है यहाँ पे। अब आपको सिक्योरिटी करना है। आप सिक्योरिटी तीन तरह का कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मोबाइल एसएमएस करके रखा है। आप ऑथेंटिकेटेड ऑथेंटिकेटेड ऐप भी लगा सकते हैं, जिस तरह से आपका क्यूआर कोड दे के थ्रू पेमेंट होगा शो करके। तो सिंपली आप बाय एसएमएस रख सकते हैं क्योंकि बेस्ट और सिक्योर होता है एसएमएस। तो यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से आपको रजिस्टर पे जाना है, मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है यहाँ पे। और रजिस्टर करने के लिए आपको अपना यहाँ पे फ़ोन नंबर डालना है। फ़ोन नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे मोबाइल नंबर का ओटीपी फिल करते हैं और सिक्योरिटी प्रोसेस को आगे करते हैं, आगे तक चले जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे आपको ईमेल वेरिफिकेशन करना होता है और ईमेल वेरिफिकेशन के लिए आपको अपना ईमेल खोलना पड़ता है। ईमेल पे ओटीपी आया हुआ होता है, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना होगा। तो चलते हैं जीमेल को खोलते हैं, वहाँ पे आपको ओटीपी यहाँ से कॉपी करके आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं wazirx का फ़ोन रजिस्ट्रेशन आया हुआ है। तो यहाँ पे आपको ओटीपी आ जाएगा। इस ओटीपी को आपको कॉपी करके या फिर सिंपली वहाँ जाके आपको टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद आपको ऑथेंटिकेट पे क्लिक करना है। फिर यहाँ से आप नेक्स्ट प्रोसेस में चले जाएंगे। जैसे ही आप यहाँ पे ओटीपी फिल करते हैं, इसके बाद आपका जो है फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड हो जाता है सक्सेसफुली। और इसके बाद आपको जो है सिक्योरिटी ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। बाय एसएमएस करते हैं तो यहाँ पे आपका टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है, यानी कि फ़ोन नंबर पे आपका ओटीपी जाएगा और वहाँ पे ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। और ओटीपी फिल करने के बाद आपको क्या करना है, तो फिलहाल यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। इस ओटीपी को कॉपी कर लेना है, जो भी आपके फ़ोन पे आएगा ओटीपी मोबाइल नंबर पे, और यहाँ पे फिर से आपको ओटीपी को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। जैसे ही यहाँ पे आप ओटीपी फिल करते हैं तो आपका सिक्योरिटी सेटिंग अपडेट हो जाता है और उसके बाद आपका वेलकम प्रोसेस यानी कि फाइनली प्रोसेस KYC किया जाता है, जिसके लिए यहाँ पे आपको जो है आपका अपना कंट्री और आपको किस टाइप का अकाउंट खोलना है, इंडिविजुअल या फिर पर्सनल KYC करनी है, तो वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। और विदाउट KYC में आपको दो ही फीचर दिखेंगे, डिपॉजिट और ट्रेड। और अगर आप विथ KYC करते हैं, KYC करते हैं तो आपको डिपॉजिट सेक्शन दिखेगा और ट्रेड भी दिखेगा और विथड्रॉ भी दिखेगा, पी टू पी भी दिखेगा। पी टू पी के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट करना और बता दूंगा पी टू पी क्या होता है नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ पे आपको विदाउट KYC में दो ही फीचर देखने को मिलते हैं और विथ KYC में आपको चार फीचर यानी कि जो भी है फुल अपग्रेड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सिंपली हम कंप्लीट KYC पे क्लिक करते हैं और आपको KYC करके दिखाते हैं किस तरह से इसका हंड्रेड परसेंट सिक्योर KYC होगा। तो KYC पे कंप्लीट KYC पे क्लिक करते हैं यहाँ पे और नेक्स्ट प्रोसेस जो है हमारा KYC शुरू हो जाएगा, यानी कि KYC स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। जैसे ही आप कंप्लीट KYC पे क्लिक करते हैं तो आपको नया पेज कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन में name, middle name, last name और डेट, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यानी कि वो डालना है, और सिटी, एड्रेस, पिन कोड, और यहाँ पे आपको पैन कार्ड की फ्रंट फोटो भी डालनी होती है। एड्रेस आपको प्रॉपर फिल करना है और सिटी, State, zip code, pin code जो भी है आपके एरिया का वो यहाँ पे फिल करना है। और पैन कार्ड का फ्रंट डॉक्यूमेंट यानी कि फ्रंट फोटो जो होता है पैन कार्ड को फ्लैट सरफेस पे रख के आपको यहाँ पे पिक अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट टाइप सेलेक्ट करना पड़ता है। आपके पास पासपोर्ट है या फिर आधार है, जो भी है यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट का जैसे आधार है यहाँ पे तो आधार का नंबर इंटर करना है, फिर री इंटर करना है आधार नंबर कंफर्मेशन के लिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे आपके आधार कार्ड का फ्रंट डॉक्यूमेंट यानी कि फ्लैट सरफेस पे फ्रंट डॉक्यूमेंट और बैक डॉक्यूमेंट दोनों यहाँ पे अपलोड कर दें। और लास्ट में आप अपना सेल्फी आधार कार्ड के साथ लेके वो करना है, वो अपलोड करना है और उसके बाद आपको सबमिट पे करना है। तो कुछ इस तरह से आपको जो है यहाँ पे सारा डॉक्यूमेंट फिल करना है। तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से सारा प्रोसेस और सारा डॉक्यूमेंट, आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट टाइप और एड्रेस वगैरह, पैन कोड, पैन कार्ड का फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करना है और डॉक्यूमेंट टाइप में आधार कार्ड या फिर जो भी आप अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पे फिल किए हैं उसका सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, पिक वगैरह। और लास्ट में आपको सेल्फी अपलोड करना है आपको अपना आधार कार्ड लेके। यहाँ पे सारा कुछ प्रॉपरली अपलोड करने के बाद आपको सबमिट फॉर वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे मैसेज देख सकते हैं KYC डिटेल रिसीव्ड हो चुका है, जो कि सारा कुछ यहाँ पे KYC आप कर चुके हैं। फ़िलहाल जो है इस अकाउंट पे आप ट्रेड कर सकते हैं और डिपॉजिट कर सकते हैं और यहाँ पे विथड्रॉ नहीं कर सकते क्योंकि Full KYC नहीं हुआ है। आपको कंफर्मेशन मेल आ जाएगा जब भी Full KYC हो जाएगा और KYC वेरी रिसीव हो चुका है, आपका वेरीफाई हो जाएगा। ऑलमोस्ट कुछ ही क्षणों में हो जाता है, यानी एक घंटे में भी हो जाएगा, दो घंटे में, या फिर टाइम भी लग सकता है। तो KYC यहाँ पे आपका फुल वेरीफाई हो जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो और ऊपर आपको वेबसाइट का वेबसाइट वेबसाइट दिख रहा होगा, उस वेबसाइट पे भी जाके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं इस चीज़ से रिलेटेड। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।